बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आप सभी का द डिबेट में। मैं ब्रजेश मिश्रा हूं। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में विधानसभा के चुनाव का शंखनाद हो चुका है। UTTAR PRADESH की रूलिंग पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी ने इसका शंखनाद आज से कर दिया है। UTTAR PRADESH में चुनाव आ गए हैं। आ, लगता है जैसे ये कल की बात थी 2017, अब 2022 के चुनाव सिर पर आ गए हैं। भारतीय जनता पार्टी ने बाकायदा आज से इलेक्शन स्ट्रेटजी पर काम करना, इसकी तैयारी करना और इसकी समीक्षा करने का कार्य आज से प्रारंभ कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा अपनी पूरी टीम के साथ लखनऊ आ गए हैं और भारतीय जनता पार्टी के संगठन और UTTAR PRADESH में अपने सरकार के कामकाज की समीक्षा कर रहे हैं। उन्हें पता है कि UTTAR PRADESH जीतना रेड एप्पल जीतने जैसा है और UTTAR PRADESH में नुकसान होना राष्ट्रीय स्तर पर भयानक क्षति होगी। इसलिए UTTAR PRADESH को लेकर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कोई रिस्क कभी नहीं लेती है। जो सत्ता में बने रहना चाहते हैं वो। भारतीय जनता पार्टी को अच्छे से पता है कि 24 का रास्ता भी UTTAR PRADESH से निकलेगा, इसलिए 22 में UTTAR PRADESH में करिश्मेटिक प्रदर्शन अगर करना है तो संगठन और सरकार दोनों के पेच कसने होंगे, दोनों को रीआइलिंग करनी होगी, दोनों की ओवरहालिंग करनी होगी और दोनों का समन्वय भी स्थापित करना पड़ेगा, क्योंकि सरकार के ही कामकाज के आधार पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव में जाने वाली है। सरकार का कामकाज ही भारतीय जनता पार्टी के लिए UTTAR PRADESH में वोट मांगने का आधार बनेगा। 2017 में किए गए वादे कसौटी पर कसे जाएंगे। न गुंडा राज, न भ्रष्टाचार, अब की बार फलाने की सरकार। तो फलाने की सरकार के लिए उन सारी कसौटियों पर जनता कसेगी भारतीय जनता पार्टी को। प्रदेश के चुनाव में आपको जवाब देना होता है जनता को। राष्ट्रीय चुनाव अलग परिप्रेक्ष्य में लड़े जाते हैं, राज्य के चुनाव अलग परिप्रेक्ष्य में लड़े जाते हैं, दोनों की तासीर अलग होती है। राष्ट्रीय चुनाव के मुद्दे अलग होते हैं और असेंबली के मुद्दे अलग होते हैं। विकास कार्यक्रम, राज्य की स्थिति, रोजगार, क्राइम, करप्शन, कोरोना, कास्टिज्म, ये सब तमाम मसले हैं जिनकी चुनौतियों से गुजरना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को चुनाव में जाने से पहले। बीजेपी ने आज से तैयारी इसकी आधिकारिक तौर पर प्रारंभ कर दी है। जगत प्रकाश नड्डा ने शंखनाद कर दिया है।
भारतीय जनता पार्टी के सामने देश में मजबूत विपक्ष भले ही नहीं था, लेकिन UTTAR PRADESH में भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला मजबूत विपक्ष से है। यहां का विपक्ष कोई कमजोर नहीं है और यहां का विपक्ष कांग्रेस जैसा भी नहीं है। यहां का विपक्ष ताकतवर है और यहां का विपक्ष सत्ता में सात बार रहा है, चार बार बीएसपी, तीन बार समाजवादी पार्टी और एक बार और अखिलेश यादव, आठ बार। तो यहां विपक्ष कोई कमजोर नहीं है। राजनीतिक तौर पर उनका संख्या बल कमजोर भले है, लेकिन वोट बेस, बेस उनका बहुत स्ट्रांग है। मैं मिसाल के तौर पर कहता हूं कि जो लोग ये कहते हैं कि मायावती बहुत कमजोर हो गई हैं, लेकिन वो ये याद करें कि राजनीतिक सुनामियों के बावजूद मायावती के पास 18% का वोट बैंक इंटैक्ट है। ड्राइंग रूम में बैठकर मायावती को हराने और जिताने वाले लोग या ये कहने वाले लोग कि मायावती खत्म हो चुकी है, उनका पॉलिटिकल करियर नहीं है, ये ड्राइंग रूम पर कहने वाले लोग हैं। लेकिन जब आप वोट में देखते हैं तो मायावती के पास 18% वोट हैं। लिहाजा UTTAR PRADESH में कोई किसी से कमजोर नहीं है और 2017 जैसा माहौल भी नहीं है UTTAR PRADESH में। समाजवादी पार्टी UTTAR PRADESH में लार्जेस्ट अपोजिशन है। संख्या बल न होने के बावजूद समाजवादी पार्टी एमएलसी की दो सीटें जीतने में कामयाब रही। भारतीय जनता पार्टी को अनअपोज्ड इलेक्शन का विकल्प चुनना पड़ा। इसलिए मैं कहता हूं कि यहां कोई किसी से कम नहीं है। और UTTAR PRADESH में बैक टू बैक 1985 के बाद से कोई भी सरकार रिपीट नहीं हुई है। यह एक ऐतिहासिक राजनीतिक तथ्य है। अंतिम बार बैक टू बैक रिपीट सिर्फ कांग्रेस हुई थी, उसके बाद से कोई सरकार बैक टू बैक रिपीट हुई है ऐसा UTTAR PRADESH का राजनीतिक इतिहास नहीं है। मंडल कमंडल, ओबीसी पॉलिटिक्स, एससी पॉलिटिक्स, सब कुछ आए और चले गए। ये UTTAR PRADESH है। यहां का मतदाता बेहद जागरूक है, बहुत राजनीतिक मतदाता है। UTTAR PRADESH का रास्ता देश से निकलता है, देश के लिए निकलता है और देश की राजनीति की दशा और दिशा तय करता है। आज पूरे देश भर में अगर कांग्रेस सफाया हुई है, कांग्रेस का भयानक नुकसान हुआ है, तो उसका कारण UTTAR PRADESH है, क्योंकि UTTAR PRADESH में कांग्रेस सिमट गई। और ये तथ्य बीजेपी को पता है कि UTTAR PRADESH खोना मतलब रेड एप्पल को खोना है, इसलिए पार्टी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। इसलिए आज भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष दो दिन के लिए UTTAR PRADESH में हैं। बूथ लेवल के वर्कर से भी मिलेंगे, जिला अध्यक्षों से भी मिलेंगे, क्षेत्रीय अध्यक्षों से भी मिलेंगे, मंत्रियों से भी मिलेंगे, संगठन के लोगों से भी मिलेंगे और प्रबुद्ध जनों से भी विचार विमर्श करेंगे।
वक्त कम है, ग्यारह महीने बचे हैं। अगले साल जब हम आप इस वक्त डिबेट पर होंगे, UTTAR PRADEsh में चुनाव शुरू हो चुके होंगे। समय किसी के पास नहीं बचा हुआ है, मुट्ठी में रेत की तरह समय फिसल रहा है और UTTAR PRADEsh चुनाव के मुहाने पर खड़ा है। भारतीय जनता पार्टी के वायदों को जनता अपनी कसौटी पर कसेगी। बीजेपी से पूछेगी कि आपने विकास के कार्यक्रम क्या किए। बीजेपी से पूछा जाएगा कि आपने जो घोषणा पत्र में वायदे किए थे उनमें कितने वायदे पूरे हुए। बीजेपी से पूछा जाएगा कि आपने इंफ्रास्ट्रक्चर के क्या काम किए हैं। तो बहुत से मसले हैं। तो संगठन और सरकार की समीक्षा के लिए शंखनाद कर दिया है भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने। तो क्या वाकई में बीजेपी में सरकार और संगठन के बीच ऑल इज वेल, सब ठीक चल रहा है, या फिर सामंजस्य में कहीं कोई गड़बड़ी है, कार्यकर्ता नाराज है, विधायकों की क्या परेशानी है, मंत्रियों के क्या दुख दर्द हैं और संगठन क्या सरकार की उपेक्षा झेल रहा है? तमाम मसले हैं। उम्मीद है कि अगले 48 घंटे जब जेपी नड्डा लखनऊ में रहेंगे तो इन सारे विषयों से वो दो चार होंगे। तो आज की डिबेट का आयोजित करने का मकसद यह है कि UTTAR PRADEsh में चुनाव की तैयारियां आधिकारिक रूप से शुरू हो चुकी हैं। रूलिंग पार्टी को सबसे ज़्यादा चिंता है क्योंकि उनका आधार और उनका बस्ता सबसे बड़ा है। 310 विधायक भारतीय जनता पार्टी के हैं और 9 अपना दल के हैं उनके पास। तकरीबन 319 की स्ट्रेंथ है। इसको रिटेन करना बहुत बड़ा राजनीतिक चमत्कार होगा, क्योंकि राज्य के चुनाव में जनता अपने मसाइल, अपने मुद्दों पर वोट करती है। यह एक प्राथमिक सत्य है और इस सत्य से ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स वाले भले न वाकिफ हों, टेलीविजन डिबेट्स के आधार पर ओपिनियन मेकर्स भले इससे सहमत न हों, लेकिन जब जनता वोटिंग करने जाती है तो सरकारों के कामकाज का ठीक से मूल्यांकन करती है, क्योंकि उसको पता है कि यह देश का चुनाव नहीं है, राज्य का चुनाव है, यह हमारा अपना, अपनी सरकार के लिए चुनाव है। लिहाजा केक वॉक किसी के लिए नहीं है। एक समय सबसे ताकतवर रही मायावती को भी बहुत करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। इस UTTAR PRADEsh ने बहुत कुछ देखा है। अब 2022 आने वाला है। गोमती में बहुत पानी बह चुका है, गंगा और यमुना में भी बहुत पानी बह चुका है, राजनीतिक हवा भी बदल चुकी है और प्रतिदिन बदल रही है UTTAR PRADEsh में। कोई कंफर्टेबल नहीं है UTTAR PRADEsh में पॉलिटिकल पार्टी। अगर कोई ये समझता है कि वो बहुत ताकतवर है, उनका बेस बहुत मजबूत है, तो कई बार यही बेस आपको उखाड़ के फेंक देता है।
शायद यही समझने जेपी नड्डा लखनऊ आए हैं, क्योंकि उन्हें भी पता है कि UTTAR PRADESH आसान नहीं है, UTTAR PRADESH पश्चिम बंगाल नहीं है, UTTAR PRADESH बिहार नहीं है, UTTAR PRADESH मध्य प्रदेश नहीं है, UTTAR PRADESH राजस्थान नहीं है, UTTAR PRADESH कर्नाटक नहीं है, UTTAR PRADESH महाराष्ट्र नहीं है। UTTAR PRADESH अपने आप में एक देश है, बहुत बड़ी राजनीतिक संभावनाओं वाला प्रदेश है। और UTTAR PRADESH के जीतने का मतलब आपकी देश की राजनीति में बहुत मजबूत स्थान, बहुत ताकतवर स्थान। लिहाजा यहां के मुद्दे राष्ट्रीय मुद्दे होंगे। आज हम इसी विषय पर डिबेट करेंगे। मेरे साथ आज के कार्यक्रम में नवीन श्रीवास्तव भारतीय जनता पार्टी से हैं, सुरेंद्र राजपूत कांग्रेस से हैं, अब्दुल हफीज गांधी समाजवादी पार्टी से हैं, मनीष सिंघवी राजनीतिक विश्लेषक हैं, एस एम अशरफ पीएसपीएल से हैं, वंशराज दुबे आम आदमी पार्टी से हैं और वीरेंद्र सिंह जी हमारे स्टेट हेड। बहुत बहुत स्वागत और धन्यवाद आप सभी का। भाई नवीन श्रीवास्तव जी, नड्डा जी लखनऊ आ गए हैं, तो क्या एक तो उद्देश्य जानना चाहूँगा कि क्या वही उद्देश्य हैं जो मैं समझा रहा था अभी तक, या कोई और उद्देश्य हैं, या सरकार और संगठन के बीच समन्वय और समीक्षा के मकसद से आए हैं, और क्या आज से मान लें कि आप लोग चुनाव के मोड में चले गए?
ब्रजेश जी देखिए, आज भारतीय जनता पार्टी जो विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है, उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा साहब का जो लखनऊ आगमन हुआ है, वह पूरे देश में सभी राज्यों में जाके जो उनका 150 दिनों के प्रवास का कार्यक्रम था, जिसमें उनको देश के सभी राज्यों में जाके संगठनात्मक बैठकें करनी थी, समीक्षा करनी थी। क्योंकि बीच में माननीय नड्डा जी कोरोना संक्रमित हो गए थे तो उनके कार्यक्रम जो है थोड़ा अव्यवस्थित हो गए थे, लेकिन उसी कड़ी में आज उनका लखनऊ आगमन हुआ है।
जी।
वो संगठन के हमारे निचले स्तर के जो हमारे पदाधिकारी हैं, जो अवध क्षेत्र के पदाधिकारी हैं, हमारे मंत्री हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, उन सबके साथ और प्रबुद्ध वर्ग के लोगों के साथ भी बैठक कर रहे हैं।
जी।
आ, आपने ये कहा कि 2022 के चुनाव का बिगुल बज गया, क्या भारतीय, देखिए चुनाव दूसरे दलों के लिए एक चुनाव होता है, भारतीय जनता पार्टी अपने संगठन के माध्यम से सदैव जनता के बीच समर्पण के भाव से रहती है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी को चुनाव में सिर्फ इतना होता है कि थोड़ी अपनी और तैयारियां करनी होती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी हमेशा चाहे छोटे चुनाव हो चाहे बड़े चुनाव हो, उसको एक परीक्षा की तरह से लेती है।
जी। जी।
हम ऐसा नहीं कि सिर्फ वार्षिक परीक्षा की तैयारी करें और जो मासिक परीक्षा होती है उस पर ना करें। अभी क्या था, अभी जो UTTAR PRADESH में उपचुनाव हुए उसमें एक बड़े नेता ने विपक्ष के हमारे कहा कि ये तो सेमीफाइनल है 22 का, लेकिन जब वो बुरी तरह से हार गए तो अब सेमीफाइनल तो दूर, क्वार्टर फाइनल भी उसको नहीं कह रहे हैं।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी केंद्र में नरेंद्र मोदी,
तो नड्डा जी किस बात की समीक्षा करेंगे नवीन जी, सरकार और संगठन के बीच के समन्वय की या पार्टी की अपनी प्रिपरेशंस की?
नहीं देखिए ये, ये एक बड़ा व्यापक विषय है और जब राष्ट्रीय अध्यक्ष आए हैं तो हर विषय पर वार्ता होगी। वो संगठन का हमारे बूथ अध्यक्ष तक के लोगों के साथ भी सम्मेलन कर।